आज हम जिस मूवी का explanation सुनने बाले हैं, उसका नाम अनुकूल है, जो सत्तेज रहे के लिखी एक science fiction story है, और जिसे डायरेट किया है शुजय घोशने, सो बीना time गवाए हम सुनते हैं मूवी का explanation, तो मूवी के start में हम देखते हैं एक आदमी जिसका नाम है निकुंज और वो ह हिंदी का professor है एक college में, जो एक robot servant लेने आई है एक company में, उसे बते आ जाता है उसे जो robot दिया जा रहा है उसका नाम है अनुकूल, और हमें पता चलता है अनुकूल के अंदर में सारे काम करने का program डाला गया है, और ये बहुत advanced robot है, ये अपनी माली यानि जिसके घर पे ये उसे भी सिखेगा, कैसे सिध्धामत लेना है और वो आदमी का principle यानि वो robot का role model होंगे उसका माली और इस robot की एक खासियत ये है कि वो कभी नहीं सोता, 24 into 7 duty देगा माली को और इसका payment monthly होगा, फिर company के तरफ से ये robot के बारे में एक important बात बता जाता है, वहाँ ये सिन खतम होती है, नेक सिन में हम देखते है, निकुंच अनुकुल को लेकर अपने घर आ जाता है, घर आते ही अनुकुल धीरे धीरे सारे काम करना लगता है, फिर एक दिन निकुंच से मिले, उसका भाई रातन आ जाता है, वहाँ रतन को पहले तो अनुकुल जो के निकुझ से कहता है तुम्हें पता है भाईया तुमारी खुद का भाई का नौकरी चली गई है ऐसे ही एक रोबूर की वज़े से और तुम इन लोगों को काम दे रहे हो तभी निकुझ रतन से कहता है इससे अनुकूल का कोई लेना देना नहीं है तभी रतन बहुत भला ब पता चलता है वो इंपोर्टेंट बात कि हमें इस तरह से रोबोट के साथ बुरा विहवार नहीं करना चाहिए और हमें रोबोट को मारना नहीं चाहिए अगर यह हम करते है तो अनुकूल को पूरा हक है कि वो मारने वाले को हाई वोल्टेज इलेक्टिक शॉक देने का पिर रत को निकूंच देखने आता है अनुकूल को वहाँ अनुकूल महावरत पर रहा था निकूंच उसको बोलता है ये उसका फिवरेट किताब है अनुकूल फिर कहता है मुझे कुछ बाते समझने ये आ रहा है इस बुक में तो निकूंच उसका डाउल क्लियर करने क्रिश्न भगवान अर्जुन से अपने घर वाले भाईयों को मारने के लिए बोल रहा है। यह तो गलत है। निकुंसता भी कहता है यहां क्रिश्न भगवान अर्जुन को मारने के लिए नहीं कह रहा है। वो अर्जुन को अपनी धरम यारे ड्यूटी नहीं माने के लिए ब और दोसरी तरफ उसकी भाईयों का धरम क्या हुआ? अरजुन से लढ़ना. तो दोनों अपनी जगा ठीक है. फिर अनुकुल बुसता है तो भाई होने का धरम का क्या फिर अनुकुल और बुसता है? अगर ये दोनों योध्धा अपनी धर्म निवा रहे हैं तो कौन ठीक है और कौन गलत ये कौन डिसाइड करेगा निकुंज तभी अनुकुल से बोलता है ये ठीक होगा कौन गलत और कौन सही ये देखके फिर अनुकुल पूछता है कौन सही और कौन गलत ये कैसे पता चलेगा निकुझ तबी कहता है दिल से फिर एक दिन एक आदमी आता है और बोलता है उसे पता चला निकुझ बावु ने एक रोबोट को काम पे लिया है घर पे तो निकुझ उससे कहता है ऐसा कुछ नहीं है और उसे कोई wrong information है ये कहके वहाँ से भेज देती है वहाँ अनुकुल ये सब देखके निकुझ से पूछता है आप उनसे जूट क्यों बोले तभी निकुझ कहता है कुछ टाइम ऐसा situation की वज़े से हमें जूट कहना परता है आपको कैसे पता चला अभी जूट बोलना है तभी निकुझ कहता है दिल से फिर हम देखते है निकुझ को जॉब से निकला जाता है वो भी एक रोबोट की वज़े से क्योंकि वो लोग लगता है कि निकुझ से अच्छा पराना जानती है एक रोबोट तो निकुझ अनुपूल से कहता है अगले महिने से वो अनुपूल को रखने का पैसा नहीं जुटा पाएगा तो उसे रखना मिश्किल हो जाएगा फिर हम देखते है रतन जोकी दालु पी के सुबग सुबग वहा आता है और एक गुधनियूस और एक बैदनियूस की वरह में बोलता है वो कहता है निवारन अंकल मर गया है तो वो रतन के नाम पे सब कुछ उसका घर, पैसा, जमीन कर गई है और ये है रतन का गुदनियू नहीं छोरके गया, तो यह है बैड निउस, वहां रतन शरत के नसे में फिर से नुगुल को तन करना स्टार्ट करता है, निकुंच तभी उसको यह करने के लिए मना करता है, और निवारन अंकल के घर जाने के लिए रेडी होने चला जाता है, फिर निकुंच को घर के बदल मे जोर से बिजली करकनी की साउंड आता है, और घर में भी जोर का साउंड आता है, कुछ लिने की, वो जब देखने में आता है, वहां रतन को जमीन पे मरा हुआ पाता है, अनुगुल कहता है, रतन उसको फिर से मान में आया था, तो वो मजबुरां उसको हाई वोल्टेज श कहता है, क्या जूट बोलना होगा, फिर हम पुलिस और डॉक्टर को देखते है, बोडी का टेस्ट करते हुए, डॉक्टर बोलता है, ये एसिव हार्ट अटक है, शायद बिजली से डर गया था, फिर हम देखते है, एक एडवोकेट मिलने आता है, निकुन से, और कहता है, सारा संपत्ति अभी रतन के मर जाने के बाद, वो ही हगदार है, यानि सब कुछ अभी निकुन्ज को मिलने वाला था, क्योंकि वो दोनों ही थे निवरन अंकल का वारिस, फिर निकुन्ज कहता है एडवोकेट को, वो इतना यकिन से ये कैसे कह रहा है, तब एडवोकेट कह कहता है, ये वो नहीं कानून कहा रहा है, फिर उससे पता चलता है, निवरन अंकल का सारा संपत्ति का टोटल एमाउंट सारे गैरा करोड है, फिर अनुकुल और निकुच दोनों एक दूसरे की तरफ देखके मन ही मन खुश होते है, यहाँ ये मूवी फतम होती है, अगर य एजिली यूटूब पे अवेलेबल है, तो एकस्प्राइशन अच्छे लगी, तो लाइक कॉमेंट जरूर करना और शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, तो हम मिलते हैं आप से एक नई एकस्प्राइशन के साथ,